Hi friends, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल experiment valley. फ्रेंड्स, गर्मियों का मौसम आ चुका है और हम लोग जब कहीं बाहर ट्रैवल करते हैं तो इस प्रकार के प्लास्टिक के bottle का यूज करते हैं, जो पानी को काफ़ी ज़्यादा समय तक ठंडा नहीं रख पाता और पानी गर्म हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हम लोग कभी-कभी यूज करते हैं इस प्रकार के thermosteel bottle का, जो हॉट एंड कोल्ड दोनों कंडीशन के लिए यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स, क्या हमारे वातावरण का टेम्परेचर हाईएस्ट गर्मियों के मौसम में 43-44 डिग्री टेम्परेचर हाईएस्ट जाते हैं फ्रेंड्स, तो इसमें bottle पानी को अच्छी तरह से ठंडा रख पाता है। तो क्या होगा अगर जब हम इसी bottle में पानी को लेकर हाईएस्ट टेम्परेचर वाले एरिया में चले जाएं तो ये क्या पानी को ठंडा रख पाएगा? तो फ्रेंड्स, इसे हम हाईएस्ट टेम्परेचर कितने डिग्री सेंटीग्रेड तक ले जाएं, तो हम इसे 50, 60, 70, 80, 90 नहीं 100 डिग्री टेम्परेचर तक इसे ले जाएंगे और देखेंगे कि आप पानी को ठंडा रख पाता है या नहीं। तो फ्रेंड्स, इसमें हम पानी को ऐड करेंगे और टेम्परेचर मीटर की मदद से मेजर करेंगे और फिर इसे 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे आधा घंटा से ज़्यादा तक हम इसे हीट करेंगे और फिर इसके टेम्परेचर को मेजर करेंगे और देखेंगे क्या ये पानी को ठंडा रख पाता है या नहीं। फ्रेंड्स, हमारे वीडियो पसंद आ रहे हों तो इसे लाइक करें और इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं 100 डिग्री सेंटीग्रेड वाले एरिया के पास और आप देख पा रहे हैं इस कुकर में पानी किस प्रकार से बॉयल हो रही है। आपको पता है कि पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे बॉयल होती है और उस कुकर का टेम्परेचर बिल्कुल 100 डिग्री सेंटीग्रेड होगा फ्रेंड्स। तो हम क्या करेंगे, इस thermosteel के अंदर पानी को ऐड करेंगे और उसे टेम्परेचर मीटर की मदद से मेजर करेंगे और फिर इस कुकर के अंदर ऐड कर हम इसे आधा घंटा से ज़्यादा समय तक इसमें बॉयल करेंगे और फिर इसके टेम्परेचर को मेजर करेंगे और देखेंगे क्या ये thermosteel पानी को ठंडा रख पाया है या नहीं। तो चलिए हम इस thermosteel के अंदर पानी को ऐड करते हैं और फिर इसके अंदर का टेम्परेचर को मेजर करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें पानी को ऐड कर दिया है और इस टेम्परेचर मीटर की मदद से हम इसके टेम्परेचर को मेजर करेंगे और दिखाएंगे कि इसका पानी का टेम्परेचर कितना है और हम इसे 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे काफ़ी हीट करेंगे और उसके बाद फिर इसके टेम्परेचर को दिखाएंगे इसका टेम्परेचर कितना है। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं इसका टेम्परेचर घटते जा रहा है और देख पा रहे हैं twenty three point three, twenty three point two के अप्रॉक्स इसका टेम्परेचर गया है फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं और घट सकता है इसका टेम्परेचर अप्रॉक्स 23.1 के अप्रॉक्स गया है फ्रेंड्स।
तो हम इसके टेम्परेचर को फिर हीट करने के बाद मेजर करेंगे और उसके बाद देखेंगे क्या इसके टेम्परेचर में कोई चेंजिंग हो पाया है। तो चलिए हम इसे हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड वाले एरिया में इसे पुट करते हैं। फ्रेंड्स, हमें ये अनुमान नहीं है कि इसका क्या होने वाला है। आप देख पा रहे हैं पानी कितना बॉयल हो रहा है। फ्रेंड्स, ये वैक्यूम के आधार पर काम करता है। इस फ्लास्क के अंदर वैक्यूम होती है। फ्रेंड्स, हमें अनुमान नहीं क्या पता है bottle के साथ क्या होने वाला है, bottle ख़राब होने वाला है या bottle ब्लास्ट होने वाला है। फ्रेंड्स, तो चलिए इसे हम इसमें ऐड करते हैं। आप देख पा रहे हैं हमने कुकर के अंदर bottle को ऐड कर दिया है। आप देख पा रहे हैं पानी कितनी तरह से बॉयल हो रही है। पानी बिल्कुल हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे बॉयल हो रही है फ्रेंड्स। तो हम इसे आधा घंटा के लिए इसे छोड़ देते हैं। आप देख पा रहे हैं किस प्रकार से इससे फट फट की आवाज़ आ रही है। तो हम इसे आधा घंटा के लिए छोड़ देते हैं और आधा घंटा के बाद फिर हम इसे निकाल कर देखेंगे और इसके टेम्परेचर को मेजर करेंगे क्या इसके टेम्परेचर में कोई चेंजिंग आ पाया है या नहीं। तो चलिए हम इसे आधा घंटा के लिए छोड़ देते हैं और फिर मिलते हैं आधा घंटा के बाद और इसके टेम्परेचर को मेजर कर दिखाते हैं। फ्रेंड्स, इसे हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे गर्म करते हुए 35 मिनट से एबव हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो अब हम इसे निकालेंगे और इसका टेम्परेचर को मेजर कर दिखाएंगे कि इसका क्या हुआ। आप देख पाएंगे फ्लास्क काफ़ी हीट हो चुका है फ्रेंड्स, thermosteel काफ़ी हीट हो चुका है, इसे हाथ से नहीं उठा सकते हैं। तो हम इसे कपड़े की मदद से निकालेंगे और फिर आपको दिखाएंगे कि इसका टेम्परेचर कितना हुआ है। तो चलिए हम इसे इस कपड़े की मदद से पकड़ कर निकालते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि इसका टेम्परेचर कितना हुआ है, कोई चेंजिंग हुआ है या नहीं, क्या पानी को ठंडा रख पाया है या नहीं। आप देख पाएंगे हम इसे धीरे से खोलेंगे और इसका टेम्परेचर को मेजर कर आपको दिखाएंगे। आप देख पाएंगे पानी थोड़ी मात्रा में कम गई है फ्रेंड्स, क्योंकि वो स्टीम बनकर उड़ चुका है और हम इस thermosteel को खोलने की प्रयास कर रहे हैं और देख पाएंगे हम इस thermosteel को खोल लिए हैं। काफ़ी गर्म हो चुका है फ्रेंड्स, इससे काफ़ी हीट हो निकल रही है। आप देख पा रहे हैं ये कपड़े के पकड़ने के बाद भी काफ़ी हीट इसमें महसूस हो रही है। आप देख पाएंगे इसमें पानी बिल्कुल उतना ही है जितना हमने डाला है। अब इस टेम्परेचर की मीटर की मदद से हम इसे इसके टेम्परेचर को मेजर करेंगे और फिर आपको दिखाएंगे क्या इसके टेम्परेचर में कोई चेंजिंग हो पाया है या नहीं। तो चलिए इसके अंदर हम इस टेम्परेचर मीटर को पुट करते हैं और फिर इसके टेम्परेचर को मेजर करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। आप देख पाएंगे इसका टेम्परेचर लगातार डाउन होती जा रही है। आप देख पाएंगे इसका टेम्परेचर धीरे धीरे डाउन हो रही है और फिर आपको दिखाते हैं इसका टेम्परेचर
कितना दिखा पाता है। आप देख पाएंगे थर्टी थर्टी नहीं twenty three point five, twenty three point four, twenty three point three हो गई है फ्रेंड्स और अभी डाउन हो ही रहा है। ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू पे आ गई है। अप्रॉक्स हमने इसमें जब पानी को डालकर 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे गम गर्म किया था, तब अप्रॉक्स 23.1 के अप्रॉक्स इसका टेम्परेचर था फ्रेंड्स। कोई ज़्यादा चेंजिंग नहीं है फ्रेंड्स, एक डिग्री का मात्र अंतर हुआ है 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे पानी को गर्म करने के बाद। काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट।
तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने देखा इस thermosteel का कमाल। हमें ऐसा अनुमान नहीं था फ्रेंड्स कि ये thermosteel इतना परफेक्ट रूप से वर्क करेगा। आप देख पाएंगे हम इस टेम्परेचर मीटर की मदद से आपके दोनों कंडीशन की टेम्परेचर को मेजर कर कर दिखाया और दिखाया कि ये पानी को किस प्रकार से 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे जाने के बाद भी ये ठंडा रख पाता है। तो फ्रेंड्स, हमारे वीडियो पसंद आ रहे हो तो इसे लाइक करें और इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें। तो आज के लिए इतना ही, चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।